वेलकम तो चैनल तो भाई आज फिट से हम टीर डाउन करने वाले हैं एक स्पेशल वेरियंट का महिंद्रा एक्ष्यू 310 के जिसके बारे में ना तो किसी को भाई नौलीज आ है और ना कोई बात कर रहा है आप लोग सर्च कर रहे हो कुछ भी आपको कंटेंट नहीं मिल रहा चैनल तो हम अभी कार भी प्ले करने वाले हैं साइड बाु-सइड कर लेकर योग तो आप अब देख सकते हो कार को भी हम लोग प्ले कर रहे हैं आपके लिए तो बैं आप मैं आपको बता था हुए कौन सा व्यरियूंट है यह आपका छुपारुस्तों बेरियंट भाई कि अपको बात नहीं कर रहा क्योंकि निहीं कि में नहीं किसी को इसको नहीं है डाटा नहीं है तो हाँ आप स्क बारे में वीडियो बना दी यह तो obviously अब काफी भाईयों को आ जाएगी यह लेकिन first जो knowledge दे रहे हैं वह हम ही दे रहे हैं MX2 Pro के बारे में ठीक है और क्यों यह पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास proper detailing की लिस्ट है आप focus करके देखो 3XO लेका इस पर आप मेरी बात पर यहां किसी यूट्यूबर की बात पर trust मत करो लेकिन जो exact detailing है उस पर आप trust कर सकते हो तो भाई अगर आप चैनल पर नियो हो तो please subscribe button को प्रेस कीजिए अगर आप हमारी efforts को सरहाते हो तो अच्छा लगता है so please do subscribe to the channel or if anybody wants to see this video in English you can switch on the subtitles from the options in the YouTube menu then you will be able to see the subtitles as well so अभी हम हिंदी में बना रहे हैं so let's start friends इसमें आपको क्या मिलता है सबसे पहले तो मैं आपको बता रहे हैं यह MX2 Pro variant जो diesel वाला है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं साथ साथ आप कार भी डरनिंग देखते जाएए exact कार आपके लिए लगा रखी है इसके अंदर आपको सबसे पहले क्या हो जाता है friends के इसमें आपको एक तो additional आ जाती है sunroof जो MX2 में नहीं है तो MX2 से सबसे बड़ा फरक तो इसमें यह आ गया के sunroof आ रही है इसके अंदर sunroof is kind of a very luxurious बहुत luxurious फीचर रही है तो यह आप लोगों को चाहिए बाकी भी हम बाकी भी इसके हम features की specs की engine की और इसके average की और इसके proper rates वगयरे की सब की बात करने वाले है so एक मैंने आपको sunroof बता दिया दूसरा इसमें आपको wheel cover आ रहा है wheel cover आपको MX2 में नहीं आ रहा है लेकिन इसके अंदर आ रहा है ठीक है एक बाकी चीज़ों की बात कर लेते हैं राउंड 10 inch की इसके अंदर आपको infotainment आ रही है 10 inch is a good size उसके बाद आपको 4 speaker आ रहे है उसके बाद आपको steering audio control आ रहा है इस अवाज को ignore करना फ्रेंड्स ये notification है region का महिंदर की diesel कर्स में आता है तो let's get back to the topic ये इसमें आपको steering का audio control आ रहा है follow me home headlamps आ रहे है बाकी और features की बात करी जाए है अगर by halogen projector headlamps you are getting LED signature lamp with front turn indicator आ रहा है LED indicator on ORVM आ रहा है means आपको इसके उपर side minus पे indicator आ रहा है LED tail lamp आ रहा है उसके बाद आपको six airbags आ रहे है very good safety feature that's why महिंदरा कार्स do get four or five stars तो इसको भी global and cap में I'm sure this car will get around five stars तो उसके बाद आपको engine start stop आ रहा है 16 inch के आपको wheels आ रहे है plus you are getting the wheel covers also means wheel covers आपको MX tube में नहीं आ रहे है बट इसमें आपको आ रहे है उसके बाद आपको ISOFIX आ रहा है very good ESC आ रहा है means electronic stability control आ रहा है उसके बाद आपको power windows आ रहे है चारों में that's a basic feature in engine start stop में आपको बता दिया उसके बाद आपको क्या मिल रहा है front armrest with storage आ रहा है यहां पर armrest है जो आप साथ सा running में भी आप देखते जाओ मैं running कर रहा हूं उसके बाद आपको 60 40 rear split rear split seat आ रही है means जो पीछे की seat it will split into 60 by 40 means आप 60 गिरा सकते हो उसके बाद आपको electronic trumpet horn आ रहा है महिंद्रा का special horn होता है it gives good sound means that you don't need to invest from outside तो इसके अच्छी sound आती है आप देख सकते हो यह भी trumpet horn है इसमें उसके बाद आपको क्या रहा है front में USB-A socket you are getting and rear में USB-C socket you are getting rear means near the back AC vents इसमें back AC vents भी आ रहे है उसके बाद आपको 12 watt का socket भी आ रहा है for lighter you can आप इसमें lighter लगा सकते हैं उसके बाद आपको reverse parking sensors आ रहे है seat belt with reminders for all the passengers में तो सारे passengers के लिए आपको seat belt का reminder मिलेगा if somebody is not wearing the seat belt तो आपको reminder beep beep करेगा यह आपको जो seat belt है यह इसमें adjustable रहेगी means you can adjust the height उपर नीच आप कर सकते हो उसके बाद आपको क्या रहा है ठीक है specs की बात होगी friends अब हम इसकी बात कर लेते हैं इंजन की इंजन इसमें बिल्कुल गोली इंजन आ रहा है मैं आपको बता देता हूं इसमें आ रहा है 1.5 लीटर का बढ़िया है यह तर्बो CRDE इंजन आ रहा है तो यह इंजन बिल्कुल गोली है like if you want to drive the car at speed of around 150 मतलब 500 की speed पर आप गार चलाना चाहते हो हाइवस पर on the highways without vibration और जो shivering कार में जैसे हो जाती है कई कार में शुफ्ट वगारा में कई लोग फील करते हैं या वैगनार में around 50 क्रॉस करके इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है 1.5 लीटर का टर्बो इंजन लगा हुए बेस्ट इंदा क्लास इंजन है उसके बाद यह बात होगी आपके इंजन की मैं आपको इंजन स्पेक्स भी बताए दो कि इंजन के स्पेक्स क्या है इसमें फ्रेंड्स आपको इंजन जो मिल रहा है that is a 1.5 लीटर टर्बो डिजल इंजन CRD इसमें आपको around 86 kW at 3750 rpm है और 300 newton meter टॉर्क है at 1500 से 2500 rpm ठीक है उसके बाद अब इसकी average के बात कर लेते है friends इसमें जो car average जो highway पे आ रही है that's very good average around 19-20 की average you are getting in the diesel car which is one of the best in the segment जो आपको most probably breeza में भी नहीं मिल रही होगी तो इसकी average is really good which I was impressed after getting to know और आपको CT की average around इसमें आपको पढ़ रही है around 13 या 14 की talking about the diesel car right now we are only talking about the diesel car diesel के कार के ही सारे specs दे रहे हैं mx2 pro diesel तो यह होगे आपका average की बाद जो किसी ने भी नहीं भाही ने बताई first time कोई बता रहा है उसके बाद आपको आपको आप हम बता देते हैं इसका rate क्या है rate की भी कोई बात नहीं का रहा है only you are getting to know about the x-showroom nobody is talking about the on-road on-road price भी आपको बताया दें तो भाई इसका on-road pricing जो आपको पढ़ रहा है पहले एक शोरूम भी बताया तो मैं 12,50,000 तो इसका जो diesel mx2 pro head you are getting for 12,50,000 तो you can say this is kind of a value for money car क्योंके आपको यह काफी सारी feature मिल गाया car के अंदर sunroof भी मिल गया है तो i hope friends you liked the video और अगर आपको content अच्छा लगा तो please do subscribe share this video to others also बाकी लोहों को भी आप यह video को share कीजिए और like the video comment आपको अगर को भी आपकी चीज़ पूछें यह करें शोली comment I reply to all the questions अब देख सकते हैं so bye bye friends take care